अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू GFXMentor। मैं आपका टीचर इमरान और आज मैं लेकर आ गया हूं आपके लिए Photoshop beginner series की क्लास नंबर 25। और आज का जो टॉपिक है फिर से एक और फिल्टर है, और फिल्टर कौन सा है? Liquify. बहुत सारे लोगों ने देखा हुआ होगा ऑलरेडी, Liquify बहुत ज़्यादा पॉपुलर फिल्टर है, आ, लेकिन मैं आज एक छोटा सा फीचर उसका एक बताना चाह रहा हूँ और इतनी ज़्यादा बातें क्यों कर रहे हैं हम, आइए स्टार्ट करते हैं। Alright, welcome back. So यहाँ पर मैंने एक बहुत ही खूबसूरत सी मॉडल की तस्वीर रखी हुई है। ऑल्दो इनका चेहरा वैसे ही अच्छा है, मगर आ, थोड़ा बिगाड़ने में क्या जा रहा है, right? So let's go to filters और यहाँ से मैं जा रहा हूँ Liquify. अच्छा, बिफोर डूइंग दिस मैं आप लोगों को एक और बात बता दूं कि अगर आप Photoshop CC 2017 यूज़ कर रहे हैं, आई डोंट रिमेंबर कि उस 2015 में ये फीचर था या नहीं, बट uh, 2017 में ज़रूर है ये फीचर जो मैं अब बताने लगा हूँ। दूसरी बात कि आप जब कभी भी फिल्टर्स अप्लाई करने लगें तो एहतियातन अपनी लेयर को राइट क्लिक करके कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर लें। नाउ स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करने से फ़ायदा ये होगा कि आपके लेयर पे आप जो भी चेंजेस करेंगे वो आप बाद में भी डिलीट कर सकते हैं। सो, अगर आपने स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट नहीं किया तो वो जो चेंज होगा वो परमानेंट चेंज होगा, तो बेहतर है कि अपना बैकअप रखें, राइट? सो मैं सिंपली जा रहा हूँ Liquify में और जैसे ही मैं यहाँ पर आता हूँ तो ये पूरा एक इंटरफेस आपके सामने आ रहा है, ठीक है। अब एक दो चीज़ें मैं आप लोगों को बताना ज़रूरी समझूंगा। नंबर वन, जो हम फीचर देखने चाह रहे हैं that is face aware liquify. Now face aware liquify मुझे नहीं इल्म के पुराने वर्जन्स में है या नहीं, लेकिन CC 17 में लाजमी है जो कि मैं यूज़ कर रहा हूँ। 18 में भी होगा ऑफ कोर्स, शायद 15 में हो, आई एम नॉट श्योर, मुझे नहीं आइडिया। दूसरी एक और बात कि अगर आपके कंप्यूटर में ग्राफिक कार्ड डेडिकेटेड जीपीयू मौजूद है तब ये आपके पास फीचर्स आएंगे, अदरवाइज ये सारे फीचर्स डिसेबल्ड होंगे। ये है क्या? आ, देखें इसमें फेस डिटेक्शन है। फेस डिटेक्शन अगर आप यहाँ देखें तो ये आपका फेस डिटेक्शन यानी फेस टूल आपके पास इस जगह पर दिया हुआ है, ठीक है। और इसमें आपके पास यहाँ पर बहुत इजीली आपका Photoshop खुद डिटेक्ट कर लेता है फेस, राइट। फिर आपके पास यहाँ पर कुछ फीचर्स जो फेस के हैं वो दिए हुए हैं विद सम स्लाइडर्स, और इन स्लाइडर्स के थ्रू आप छोटी मोटी सी चेंजेस कर सकते हैं। सो फॉर एग्जांपल मुझे अगर इनकी लेफ्ट आई आपको दिख रही है यहाँ पे, आप चाहें तो ऐसे बड़ा छोटा कर सकते हैं, बट मैं सजेस्ट करूंगा कि यहाँ से आप कर लें, बिकॉज सी दिस, अगर मैं ये कर रहा हूँ तो लेफ्ट आई इनकी छोटी होना शुरू हो जाएगी, ये बड़ी हो रही है, एंड सो ऑन। सो अगर आप चाह रहे हैं दोनों आईज एक साथ चलें तो यहाँ आईज के बीच में यहाँ पर एक ये चेन लिंक दिया हुआ है, इस पे क्लिक कर दें और अब आप जब छोटी करेंगे तो दोनों आईज छोटी हो रही हैं या दोनों आईज बड़ी हो रही हैं। आ, आप चाहें तो थोड़ा सा जूम इन कर लें ताकि आपको क्लियरली समझ में आए कि हो क्या रहा है। सीधा ये आपकी आईज को कंट्रोल कर रहा है। लेट्स से मैं आईज थोड़ी सी बड़ी कर रहा हूँ, ठीक है। आईज की हाइट अगर आप चेंज करना चाहें ना, अगेन मैं इसमें सब पे चेंज कर रहा हूँ ताकि आईज पे जो भी मैं चेंज करूँ दोनों आईज पे इकट्ठे चेंज हो। सो uh, ये आईज की हाइट है एंड uh, या साइज जो है विड्थ एंड हाइट दोनों में चल रहा होता है, ठीक है। एंड uh, यहाँ अलहदा से आपको विड्थ दी हुई है, ठीक। नाउ आई टिल्ट, अगर आप टिल्ट करना चाह रहे हैं तो ये भी पॉसिबल है, ठीक। आईज का डिस्टेंस थोड़ा सा एडजस्ट करना चाह रहे हैं, मैं थोड़ा सा कम करना चाह रहा था। नाउ नीचे आते हैं तो आपके पास nose के फीचर्स दिए हुए हैं, nose की हाइट, राइट, ये बिल्कुल परफेक्ट है आई गेस। nose की विड्थ थोड़ी सी मैं कम करना चाहूँगा। और उसके नीचे आ जाएं तो माउथ दिया हुआ है, माउथ में आप स्माइल ऐड कर सकते हैं, see this, so beautiful, right. And upper lip बड़ा या छोटा करना चाह रहे हैं, लोअर लिप बड़ा या छोटा करना चाह रहे हैं, थोड़ा सा नहीं यार बुरा कर दिया मैंने ये, यार शी इज सो ब्यूटीफुल, मैं इसमें क्या चेंज करूं। <laughs> ऑलराइट, सो मैं इन तमाम वैल्यूज को ज़ीरो कर रहा हूँ, बस सिर्फ स्माइल थोड़ी सी, वरना बहुत सैड हो जाएगी और बेचारी। ऑलराइट, आई थिंक इतना सही है। Face shape, alright, this is something very good. Face में आपके forehead यानी पेशानी, अगर मैं इसको कम करूं तो ये forehead छोटी हो रही है या forehead बड़ी हो रही है, राइट, सी दिस. देन आपके पास chin की हाइट uh, मेरे ख्याल से अगर बढ़ा देंगे तो बहुत ऑड लगेगा, कम कर देते हैं। जॉ लाइन अगर कम करना चाहें तो यहाँ से कम कर सकते हैं। And face width, overall face की विड्थ अगर आप कम करना चाहें, थोड़ी सी chin हाइट में और कम करना चाह रहा हूँ, like so, that's it. Now नीचे इसमें और बहुत सारे ऑप्शंस हैं, लोड मैश एंड एटसेट्रा। मैं इस वक्त बिल्कुल कुछ चीज़ पर फोकस नहीं करना चाह रहा हूँ, मैं सिर्फ face के जो फीचर्स थे वो आप लोगों के नॉलेज में लाना चाह रहा था। एंड इस तरह की बहुत सारे फीचर्स जो हैं आपके पास मोबाइल फ़ोन्स में भी बहुत सारी ऐप्स में हैं मौजूद। इनफैक्ट आपके पास photoshop fix के नाम से एफ आई एक्स मोबाइल ऐप है। मुझे नहीं पता एंड्रॉयड पर है कि नहीं, बट आईओएस पर है और free है और उसमें यही वाला Liquify दिया हुआ है। सो आप अपनी तस्वीरें मोबाइल फ़ोन से खींचकर उस पर भी ये सारे फीचर्स एडजस्ट कर सकते हैं। मज़ेदार सी बात है ना ये। सो दैट्स इट। मैं इसको यहाँ से ओके कर रहा हूँ। अब देखें वो जो हमने स्मार्ट ऑब्जेक्ट किया था, जो उसकी वजह से ये फ़ायदा हुआ कि यहाँ पे इसने कन्वर्ट कर दिया एक स्मार्ट फिल्टर की एक अलग से यहाँ पे, अ, लेयर कह लो या सब लेयर कह लो, वो आ रही है। आप जब चाहें यहाँ से Liquify ऑफ कर सकते हैं और इसका नॉर्मल face सामने आ जाएगा। Right, see this. I hope आप लोगों को ये छोटी सी टिप पसंद आई होगी या छोटी सी क्लास पसंद आई होगी। Liquify में और बहुत सारे फीचर्स हैं, मैं उसको अलहदा से आप लोगों को डेफिनेटली बताऊंगा, बट आज के लिए इतना सा डोज काफ़ी है। आई होप आप लोगों को ये क्लास पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें और अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.